बच्चों, पार्ट वन वीडियो में आपने यहाँ तक जाना कि जगदीश चंद्र बसु का जन्म बंगाल प्रांत में हुआ था और बंगाल प्रांत के ज़िले का नाम था ढाका और गांव का नाम था राढ़ीखाल। राढ़ीखाल गांव में 30 नवंबर अठारह ईस्वी को उनका जन्म हुआ था, जो ढाका अब बांग्लादेश की राजधानी है और उन दिनों जो है पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत के ही अंग थे। आगे है, जगदीश चंद्र बसु के पिताश्री भगवान दास बसु बड़े परिश्रमी और धार्मिक व्यक्ति थे। जगदीश चंद्र बसु के पिता का नाम था भगवान दास बसु। वे बहुत ही मेहनती और धार्मिक व्यक्ति थे। वे डिप्टी कलेक्टर के उच्च पद पर आसीन थे। जगदीश चंद्र बसु बचपन से ही अत्यंत कुशाग्र बुद्धि के थे। कुशाग्र बुद्धि का अर्थ होता है तेज दिमाग के थे। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण करके, यानी उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरा करके कोलकाता, यानी कलकत्ता के सेंट जेवियर स्कूल में प्रवेश लिया, यानी उन्होंने वहाँ प्रवेश का अर्थ होता है दाखिला लिया। जगदीश चंद्र ने यहीं से बीए परीक्षा सम्मान सहित उत्तीर्ण की। सम्मान के साथ उन्होंने बीए की परीक्षा वहाँ पास की। बाद में इन्होंने इंग्लैंड में उच्च शिक्षा प्राप्त की और भारत लौटकर कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में प्राध्यापक बन गए। उसके बाद वे इंग्लैंड में जो है उच्च शिक्षा प्राप्त की और इंग्लैंड में शिक्षा प्राप्त करने के बाद वे भारत लौटे और भारत के कोलकाता में प्रेसिडेंसी कॉलेज में अध्याप, प्राध्यापक बने। उन दिनों भारतीय प्राध्यापकों को अंग्रेज प्राध्यापकों की तुलना में कम वेतन दिया जाता था। जगदीश चंद्र बसु ने इसका विरोध किया, यानी भारत के जो प्राध्यापक थे उनको अंग्रेज प्राध्यापकों की तुलना में कम वेतन दिया जाता था, जिसका जगदीश चंद्र बसु ने विरोध किया। श्री बसु की योग्यता से प्रभावित होकर उन्हें अंग्रेज प्राध्यापकों के बराबर ही वेतन दिया जाने लगा। इसके बाद उनकी योग्यता से, योग्यता का अर्थ है उनकी काबिलियत से प्रभावित होकर उनको भी अंग्रेज प्राध्यापक के बराबर ही, उनके उसके समान ही इनको भी वेतन दिया जाने लगा। श्री बसु ने अनेक आविष्कारों के द्वारा संसार को चकित कर दिया। तो जगदीश चंद्र बसु ने अनेक आविष्कारों, आविष्कार का अर्थ है खोज, अनेक खोज के द्वारा उन्होंने संसार के व्यक्तियों को यानी संसार के वैज्ञानिकों को चकित कर दिया, हैरान कर दिया। उन्होंने पेड़ पौधों में जीवन सिद्ध किया, तार के बिना तार के संकेत आकाश में भेजे। यही खोज बाद में इटली के प्रोफेसर मार्कोनी के नाम से प्रसिद्ध हुई।
इनके द्वारा यानी जो तार के बिना तार के संकेत यानी आकाश में यानी भेजा और यही खोज जो है बाद में इटली के जो प्रोफेसर थे जिनका नाम था मार्कोनी, यानी जो प्रोफेसर मार्कोनी के नाम से प्रसिद्ध हुए। श्री बसु की कुछ अन्य खोजों के बारे में आप अगली कक्षा में पढ़ेंगे, यानी इनके यानी इनका जो और भी जो खोज है, इनके द्वारा जो अन्य खोज किया गया इसके बारे में आपको अगली कक्षा में पढ़ने के लिए मिलेगा। इसके बाद है कि श्री बसु अत्यंत परिश्रमी, धैर्यशील तथा सत्यप्रेमी व्यक्ति थे। यानी जगदीश चंद्र बसु जो है बहुत ही अत्यंत परिश्रमी व्यक्ति थे, मेहनती व्यक्ति थे, धैर्यशील धैर्यशील का अर्थ होता है संतोष रखने वाला और सत्यप्रेमी व्यक्ति थे। लोभ उन्हें, लोभ तो इन्हें छूकर भी नहीं गया था, यानी उनमें थोड़ा भी लोभ नहीं था, लालच नहीं था। मृत्यु के समय उन्होंने अपनी पंद्रह लाख रुपए की संपत्ति भी वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए दान कर दी थी। और इसका एक उदाहरण ये है, यानी उनमें थोड़ा भी लोभ नहीं था। इसका एक ये भी है कि मृत्यु जब उनकी मृत्यु होने वाली थी तो उससे पहले यानी मृत्यु के समय उन्होंने अपनी पंद्रह लाख की जो संपत्ति थी उनकी, उन्होंने वैज्ञानिक अनुसंधान अनुसंधान का अर्थ था खोज, वैज्ञानिक खोज के लिए उन्होंने अपनी संपत्ति, पंद्रह लाख की संपत्ति को दान कर दिया। तो इस पाठ में कुछ शब्दार्थ दिए गए हैं जो याद करने योग्य है, जिसमें है जमा जमा का अर्थ होता है इकट्ठे, कद का अर्थ आकार, विचित्र, अनोखा, अजीब, यानी विचित्र का अर्थ होता है अनोखा और अजीब, भांति का अर्थ तरह, अनुभव करना, महसूस करना, विष का अर्थ जहर, चिंता का परेशानी, मूर्खता, बेवकूफ़ी, व्यर्थ, बेकार, हर्षित का अर्थ होता है खुश, प्रसन्न, कुशाग्र बुद्धि जिसका अर्थ है बहुत तीव्र बुद्धि वाले, बहुत तेज दिमाग वाले। उत्तीर्ण की, उत्तीर्ण का अर्थ है पास की, योग्यता का अर्थ काबिलियत, वेतन का तनख्वाह, धैर्यशील इसका अर्थ होता है संतोष रखने वाला, लोभ का अर्थ लालच, संपत्ति का अर्थ जायदाद और अनुसंधान का अर्थ होता है खोज। तो ये सभी शब्दार्थ दिए गए हैं, पाठ से दिए गए हैं ये सभी शब्दार्थ, तो इसको याद कर लेना है।